Delhi में Cyber Crime के केसेस बढ़ते जा रहे हैं। 15 अगस्त को Times of India में छपी एक खबर के मुताबिक इस साल जून तक पुलिस के पास 24,000 से ज्यादा शिकायतें आ चुकी हैं। 2022 में इसी दौरान ये आंकड़ा 7500 शिकायतों का था, यानी Cyber Crime में 200% का उछाल दर्ज किया गया है। अभी तक की इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक साइबर के अपराधों को हरियाणा के मेवात और झारखंड के जामताड़ा से अंजाम दिया गया था। रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस का डाटा बताता है कि 2023 में जून तक साइबर अपराधों में लोगों को 168.5 करोड़ रुपए का नुकसान हो चुका है। वहीं साल 2022 की इसी अवधि के दौरान 42.6 करोड़ की ठगी की गई थी। एक अधिकारी के मुताबिक जो अपराध सामने आए हैं उनमें डेबिट और credit card fraud, SIM swap fraud, e wallet fraud, internet banking और यूपीआई से जुड़े फ्रॉड ज्यादा संख्या में हैं। वहीं साइबर सेल इन्वेस्टिगेटर ने टीओआई को बताया, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन तेजी से बढ़ रहे हैं। पैसे भेजने और रिसीव करने का एक सिस्टम होता है। अपराधी सिस्टम में कमियां तलाश करते हैं और फिर फ्रॉड्स को अंजाम देते हैं। इतना ही नहीं, साइबर अपराधी पुलिस को चकमा देने में माहिर हो गए हैं। उन्होंने पब्लिक के पैसों को चोरी करने के नए-नए तरीके निकाल लिए हैं। Delhi पुलिस के पास अब हर जिले में साइबर पुलिस स्टेशन है और एक सेंट्रल साइबर सेल भी है। पुलिस का दावा है कि वो इस तरह के मामलों से निपटने के लिए तैयार हैं, निपट रहे भी हैं। हालांकि इसके बाद भी अपराध बढ़ते जा रहे हैं। कभी कस्टमर केयर बताकर तो कभी बैंक अधिकारी बनकर, इसके अलावा कभी सुरक्षाकर्मी तो कभी दोस्त और रिश्तेदार बनकर भी अपराधी आपके पैसों को लूटने की कोशिश करते हैं। कई मामलों में तो ऐसा है जिनमें ये खुद को कानूनी प्रवर्तन अधिकारी बताते हैं और झूठे मामले में फंसाने की धमकी देते हैं। तो इस तरह से Cyber Crime को अंजाम दिया जा रहा है। इसलिए आप भी इस तरह के कॉल या मैसेजेस से बचें और अलर्ट रहें। साथ ही देखते रहिए Money9.